दोस्तों, इंडिया और चाइना के बीच फिर से कॉर्प कमांडर लेवल की चौदहवें दौर की बैठक होने जा रही है। आखिरकार कब होने जा रही है, आखिरकार इस बैठक में क्या होने वाला है, खास सारी चीजें इस वीडियो में कवर अप करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं TODAY HINDUSTAN NEWS। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि डेमचौक और डेपसेंग ये ऐसे इलाके हैं जो कि अभी भी डिस्प्यूटेड हैं और इस इलाके में अभी तक डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस हो ही रहा है और इस हालातों को देखते हुए इस बार चौदहवें दौर की बैठक होने जा रही है। इससे पहले भी तेरहवें दौर की बैठक हुई थी जिसमें चाइनीज पार्ट जो थे वो डिसएंगेजमेंट प्रोसेस के लिए तैयार नहीं थे और बात कर ली जाए तो ऐसे हालात बन चुके थे कि फिलहाल दोनों ही तरफों से किसी भी तरह का डिसएंगेजमेंट प्रोसेस को आगे बढ़ाना, फॉरवर्ड करना ये पॉसिबल ही नहीं था, जिसके बाद उस प्रोसेस को वहीं रोक दिया गया। वहीं उसके बाद डिप्लोमेटिक लेवल पर भारत और चाइना के बीच वर्चुअल मीटिंग हुई थी और इस डिप्लोमेटिक मीटिंग के दौरान ये तय किया गया था कि चौदहवें दौर की बैठक होगी और डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस को फॉरवर्ड किया जाएगा, आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन चाइना तो आप लोग जानते होंगे कि चाइना को कह के मुकर जाना उसकी पुरानी आदत है और फितरत है और ऐसे में कई महीनों तक कोई भी रिजल्ट सामने नहीं आया, जिसके बाद भारत ने तकरीबन दो प्रपोजल दो महीनों के भीतर भेजे चौदहवें दौर की बैठक के लिए, जिसके बाद हाल ही में रिपोर्ट सामने आ रही है कि अब भारत और चाइना के बीच फाइनली डेपसंग और डेमचौक में डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस को फॉरवर्ड करने के लिए बातचीत बढ़ाई जाएगी। वहीं ये मीटिंग चुशुल में होगी और आपको बता दें कि दोनों के ही बीच जी हां कॉर्प कमांडर लेवल की उच्च वार्ता होगी और इसके बाद डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस को फॉरवर्ड किया जाएगा, आगे बढ़ाया जाएगा और ये मीटिंग 12 जनवरी 2022 को होने जा रही है। वैसे दोस्तों बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि दोनों ही तरफ तकरीबन साठ साठ हजार ट्रूप्स जो सैनिक हैं वो तैनात हैं और, और वो भी घातक हथियारों के साथ दोनों ही तरफ के सैनिक लैस हैं। तो ऐसे हालात में डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस को आगे बढ़ा पाना काफी बड़ा चैलेंज होने वाला है। वैसे दोस्तों अब देखना दिलचस्प होता है कि क्या चाइना डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस को आगे फॉरवर्ड करने के लिए तैयार होता है या नहीं। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या चाइना डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए वो तैयार होगा या नहीं? इसको लेकर नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली नई रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफी खास।